आज है 6 मई। आज हम बात करेंगे जितने भी Current affairs के प्रश्न बनते हैं उनके बारे में, उनसे जुड़ी हर एक बात, उनसे जुड़ा हर एक मुद्दा जो आपके पेपर में अति महत्वपूर्ण है। बस आपको ध्यान से सुनना है और हर एक बात नोट करनी है जिससे आप आसानी से उन्हें बाद में रिवाइज कर सकें। आप वीडियो को रोककर भी उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चैनल पर अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, जुड़े रहिए पढ़ाई के सर्वोत्तम स्तर से, जिसमें आपको रोजाना Current affairs की क्लास और अन्य विशेष विषयों की क्लास निःशुल्क मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश, आप देख रहे हैं 24G STUDY। बात करते हैं कल के प्रश्न की। तो कल का प्रश्न था, हाल ही में कोरोना की वजह से राष्ट्रमंडल युवा खेल 2021 को स्थगित कर दिया गया है, अब ये किस वर्ष में होंगे? तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था। तो बात करते हैं इसके आंसर की। तो इसका आंसर है 2023। 2023 में ये होने हैं। राष्ट्रमंडल युवा खेल 2021 में होने थे, अभी ये 2023 में होंगे। पिछली वीडियो में जिन्होंने कल के प्रश्न का उत्तर दिया उनके नाम है नवीन कुमार, देवेंद्र सोलंकी, अलका वर्मा और सबसे लास्ट में है निया चौधरी। तो सभी को बधाई, आपका उत्तर सही था। आप भी आज के कमेंट का, आप आज के प्रश्न का कमेंट बॉक्स में जवाब दे सकते हैं। अगर उत्तर सही है तो अगली वीडियो में आपका नाम लिखा जाएगा, तो कमेंट जरूर करें। बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। तो आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, नदी प्रबंधन का भविष्य। नदी प्रबंधन का भविष्य पर आइडियाथान आयोजन किस संस्था ने किया है? इसके बारे में हमने पिछली वीडियो में भी बात की थी, तो क्वेश्चन थोड़ा नया चेंज हो गया है। नदी प्रबंधन का भविष्य पर आइडियाथान आयोजन किस संस्था ने किया है? तो दोनों ने मिलकर किया है, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन और शहरी मामलों का राष्ट्रीय संस्थान। तो इन दोनों ने मिलकर आइडियाथान आयोजन किया है। नदी प्रबंधन का भविष्य पर आइडियाथान का आयोजन जल शक्ति मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा शहरी मामलों का राष्ट्रीय संस्थान संस्था ने मिलकर किया है। बात जल की हो रही है तो वर्तमान में केंद्रीय जल मंत्री है गजेंद्र सिंह शेखावत। ये है गजेंद्र सिंह शेखावत। तो वर्तमान में केंद्रीय जल मंत्री है गजेंद्र सिंह शेखावत। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हाल ही में विश्व चैंपियन खिलाड़ी पीटर एडबर्न ने संन्यास की घोषणा की है, ये किस खेल से संबंधित है? आपको बताना है पीटन, पीटर एडबर्न किस खेल से संबंधित है। तो इनका संबंध है सीधे सीधे स्नूकर से, स्नूकर से संबंधित है। इंग्लिश में इसको बोलते हैं बिलियर्ड्स। विश्व स्नूकर चैंपियनशिप से पीटर एडबर्न ने संन्यास की घोषणा की है। ये है पीटर एडबर्न। उन्होंने गार्डन और पीठ की चोट के चलते संन्यास की घोषणा की। उन्होंने 2002 में विश्व स्नूकर चैंपियनशिप जीती थी। पीटर एडबर्न किस खेल से संबंधित है? स्नूकर से। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो आपका अगला क्वेश्चन बनता है, अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस कब मनाया जाता है? हर वर्ष ये कब मनाया जाता है, आपको बताना है इसका आंसर। तो इसका आंसर है 4 मई। 4 मई को ये हर वर्ष अग्निशमन दिवस मनाया जाता है। यह दिवस 1999 से लगातार अग्निशामकों के बलिदानों को चिन्हित और उन्हें सम्मानित करने के लिए मनाया जाता है। तो बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आपका अगला क्वेश्चन बनता है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण किस बैंक ने हम हार नहीं मानेंगे गाना जारी किया है? तो इस गाने का नाम है हम हार नहीं मानेंगे। तो कोविड नाइन्टीन के कारण किस बैंक ने गाना जारी किया है? तो बैंक ने गाना जारी किया है, तो ये बैंक है H D F C bank. H D F C bank ने ये हम हार नहीं मानेंगे गाना जारी किया है। अब बात हो रही है H D F C bank की, तो H D F C bank की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में, नाइनटीन नाइन्टी फोर में हुई। हेडक्वार्टर इसका मुख्यालय है मुंबई में और इसके एमडी है मैनेजर डायरेक्टर यानी प्रबंधन निदेशक है आदित्य पुरी। तो H D F C bank की बात हमने की, प्रबंधन निदेशक है आदित्य पुरी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो आपका अगला क्वेश्चन बनता है गुट निरपेक्ष आंदोलन यानी कि नाम। नाम का पूरा नाम है non align movement. Non align movement गुट निरपेक्ष आंदोलन के सदस्य देशों का विशेष शिखर सम्मेलन 4 मई को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित किया गया। भारत की तरफ से किसने इसका प्रतिनिधित्व किया? तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई थी, तो भारत की तरफ से आपको बताना है किसने प्रतिनिधित्व किया। तो भारत की तरफ से नरेंद्र मोदी ने प्रतिनिधित्व किया। वर्तमान में भारत के प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी। बात करते हैं नाम के बारे में, तो नाम का पूरा नाम मैंने आपको बताया नॉन अलाइन मूवमेंट, गुट निरपेक्ष आंदोलन का संक्षिप्त रूप है ये। इस ऑनलाइन सम्मेलन में सदस्य देशों के राष्ट्राध्यक्षों और शासनाध्यक्षों ने हिस्सा लिया। सम्मेलन का आयोजन अजरबैजान के राष्ट्रपति, देश राष्ट्र है अजरबैजान के राष्ट्रपति है इल्हाम अलीयेव। इल्हाम अलीयेव अजरबैजान के राष्ट्रपति है। इनकी पहल पर किया गया था। देश अजरबैजान वर्तमान में गुट निरपेक्ष आंदोलन का अध्यक्ष है। तो ये भी क्वेश्चन बन जाता है, नाम का वर्तमान में अध्यक्ष कौन सा राष्ट्र है? तो अजरबैजान है वर्तमान में गुट निरपेक्ष आंदोलन का अध्यक्ष। अब बात करते हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन की नाम की, तो पूरा नाम मैंने आपको बता दिया। इसकी स्थापना अप्रैल 1961 में हुई थी। स्थापना कब हुई? अप्रैल 1961 में। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो आपका अगला क्वेश्चन बनता है जापान के प्रतिष्ठित 25वें निकेई एशिया पुरस्कार की घोषणा 1 मई को की गई। 1 मई को निकेई एशिया पुरस्कार की घोषणा की गई। किस भारतीय को पुरस्कार मिला है आपको ये बताना है। तो किस भारतीय को ये पुरस्कार मिला है? हाल ही में किसी भारतीय को ये पुरस्कार मिला है? तो इसका आंसर है थलपिल प्रदीप। थलपिल प्रदीप को ये पुरस्कार मिला है। प्रोफेसर थलपिल प्रदीप का चयन विज्ञान और प्रौद्योगिकी श्रेणी में किया गया है। नैनो प्रौद्योगिकी आधारित जल शुद्धिकरण के उत्कृष्ट कार्य के लिए, अच्छे कार्यों के लिए उन्हें यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया। हाल ही में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री भी इन्हें दिया गया था। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो आपको मैं निकेई पुरस्कार के बारे में बता देता हूँ। निकेई पुरस्कार जापान के द्वारा प्रत्येक तीन श्रेणियों, कौन कौन सी? आर्थिक और व्यापार नवाचार, विज्ञान और प्रौद्योगिकी और संस्कृति एवं समुदाय में प्रदान किया जाता है। निकेई पुरस्कार कौन से देश के द्वारा प्रदान किया जाता है? जापान के द्वारा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो आपका अगला क्वेश्चन बनता है हाल ही में 1 मई को भारत के कौन से दो राज्यों का स्थापना दिवस एक साथ मनाया गया? तो आपको बताना है 1 मई को कौन से दो राज्यों का स्थापना दिवस था। तो इसका आंसर है महाराष्ट्र एवं गुजरात। महाराष्ट्र एवं गुजरात दोनों की स्थापना 1 मई 1960 को हुई थी। प्रत्येक वर्ष 1 मई को अपने स्थापना दिवस मनाते हैं।
इसी दिन मराठी एवं गुजराती भाषियों के बीच संघर्ष के कारण मुंबई राज्य का बंटवारा हुआ था, मुंबई सिटी। महाराष्ट्र एवं गुजरात नामक दो राज्यों की स्थापना की गई थी। हाल ही में साठवां स्थापना दिवस मनाया गया। महाराष्ट्र एवं गुजरात एक मई को अपना स्थापना दिवस मनाते हैं। बात करते हैं महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे है, राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी और लोकसभा की सीटें हैं अड़तालीस। बात करें गुजरात की, तो गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, मुख्यमंत्री है विजय रूपाणी, गुजरात के राज्यपाल है आचार्य देवव्रत और लोकसभा की कुल सीटें हैं छब्बीस। तो बात करते हैं आज के प्रश्न की। तो आज का प्रश्न आपका बनता है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कमेंट बॉक्स में देंगे तो आपका नाम अगली वीडियो में लिया जाएगा। तो आज का प्रश्न बनता है, देश में उगाए जाने वाले काले चावल, जिसकी बात मैंने पिछली से पिछली वीडियो में की थी, जिसको हाल ही में भौगोलिक संकेतक की पहचान दी है, जीआई टैग मिला है, जियोग्राफिकल इंडिकेटर। और ये काले चावल किस राज्य की फसल है, ये चावल निम्न में से किस प्रदेश में उगाया जाता है, आपको ये बताना है। इस चावल को चक हाउ भी कहा जाता है स्थानीय भाषा में। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, जरूर दें कमेंट बॉक्स में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, जुड़े रहिए पढ़ाई के सर्वोत्तम स्तर से।